हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मीन राशि या मीन लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। इस वीडियो में हम समझने वाले हैं वो कौन सी घटनाएं हैं जो फरवरी के महीने में घटने वाली हैं, आपको क्या शुभ परिणाम मिलेंगे और क्या सावधानी रखनी है, क्या उपाय करने हैं जिससे आप अपने जीवन में इस फरवरी के महीने में उन्नति प्रगति कर सकें, आगे बढ़ सकें। क्योंकि नवग्रहों की स्थितियों में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन होने जा रहा है, तो इनका क्या प्रभाव होगा ये हम समझेंगे और कई सारे राजयोग भी बनने जा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं ग्रहों की स्थितियों को। तो सूर्य अभी मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, परंतु ये तेरह फरवरी को राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। चंद्रमा सवा दो दिन में ही अपना राशि परिवर्तन करते रहते हैं। और मंगल की बात करें तो मंगल 5 फरवरी को ही अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। और बुध एक फरवरी को राशि परिवर्तन कर चुके हैं, परंतु फिर से 19 फरवरी को ये राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। अभी मकर राशि में गोचर कर रहे हैं 19 तारीख से कुंभ राशि में। और देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और शुक्र 12 फरवरी को अपना राशि परिवर्तन करेंगे और मकर राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। 12 फरवरी से पहले धनु राशि में गोचर कर रहे हैं। और शनिदेव अपनी ही राशि में है, मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में, परंतु 11 फरवरी को शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं और शनिदेव के प्रभाव से शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं, इससे लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं और बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। तो इसका भी हम समझेंगे क्या प्रभाव होगा, कैसे बच पाएंगे, अन्य ग्रह जो राजयोग बनाएंगे वो क्या सपोर्ट आपको कर पाएंगे। और राहु की बात करें तो राहु मीन राशि में और केतु कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं। तो ये है ग्रह की स्थितियों को हमने समझा। और अब हम समझते हैं जो राजयोग बनने जा रहे हैं। तो राजयोगों की बात की जाए तो मैकेनिक योग बनने जा रहा है, कला योग बनने जा रहा है, व्यापार योग बनने जा रहा है, बुधादित्य योग और लक्ष्मी नारायण योग भी बनने जा रहा है और व्यापार योग बनने जा रहा है, मैंने ये आपको बता ही दिया। और दुर्योग की बात की जाए तो दुर्योग में संघर्ष योग बनने जा रहा है जो सूर्य और शनि की युति से होगा, ये तेरह फरवरी से प्रारंभ हो जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, ये जो राजयोग बनने जा रहे हैं ये क्या परिणाम देंगे, आइए सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं। तो राजयोगों की बात की जाए तो आपके जीवन में यदि अभी तक आय को लेके आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, धन की स्थिति को लेके बहुत ज़्यादा चिंतित थे कि पैसा आने के मार्ग नहीं मिल रहे हैं, तो इस समय अब पैसा आने के मार्ग भी मिलना प्रारंभ हो जाएंगे। साथ में आपको बड़ों का सहयोग भी मिलेगा, खासकर बड़े भाई के साथ यदि वाद विवाद की स्थिति बनी थी, इससे कहीं ना कहीं आपको छुटकारा मिलेगा और आपस में प्रेम बढ़ेगा।
और आपके जीवन में आपके जो ड्रीम थे, आपके सपने थे, वो भी पूरे होने वाले हैं। और आपके घर परिवार में यदि कलह का माहौल बना हुआ था या पैतृक संपत्ति को लेकर वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी, तो अब ये समस्याएं दूर होने वाली हैं और आपस में परिवार में प्रेम व्यवहार बढ़ेगा, लोग आपस में मिलजुल के रहेंगे। यदि आप संतान को लेकर चिंतित थे तो इस समय संतान की इच्छा भी पूरी होने वाली है और विद्यार्थियों के लिए भी बहुत अच्छा समय है। इस समय आपका पढ़ाई में मन लगेगा, अच्छे नंबर यदि आपके एग्जाम है तो इस समय प्राप्त हो सकते हैं। लव पार्टनर के लिए भी अच्छा समय है, ब्रेकअप के जगह पैचअप की स्थिति अब बनेगी और बैंक बैलेंस में भी वृद्धि होगी। साथ में जो लोग इन्वेस्ट करते हैं उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है, परंतु इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी ग्रह स्थितियों को जरूर चेक कर लेना चाहिए कि कैसी है, क्योंकि ये गोचर का प्रभाव है और जन्म कुंडली में कैसा प्रभाव है, आपके ग्रह स्थितियां क्या हैं, दशा किसकी चल रही है, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो इन्हें चेक कर लें, उसके बाद ही कोई निर्णय लें। और इसके अलावा बात की जाए तो प्रिय दर्शकों, आपके जीवन में यदि आप रोग ऋणु रोग से परेशान थे, ऋण से परेशान थे या शत्रुओं से परेशान थे, तो इनसे भी अब मुक्ति मिलने वाले हैं। कर्ज की स्थिति से मुक्ति प्राप्त करने के लिए बहुत अच्छा समय है। और कहीं न कहीं यदि ऐसा लग रहा था कि आप कोई भी काम करना चाहते हैं परंतु वो काम 50% 90% तक हो जाता है, परंतु कुछ न कुछ रुकावट थोड़ा सा रह जाती है जिसकी वजह से काम पूरा नहीं हो पाता है। कई बार क्या होता है कि हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी हमको वैसा रिजल्ट नहीं मिल पाता, तो हम बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं कि हमने इतनी मेहनत की फिर भी हमें रिजल्ट नहीं मिला। उसका कारण कई बार भाग्य होता है। तो इस समय अच्छी स्थिति ये है कि आपको अब भाग्य का साथ मिलेगा, तो जो भी काम आपके अधूरे हैं, रुके हुए काम हैं, उन्हें करने की पुनः कोशिश कर सकते हैं। आपके पिता के स्वास्थ्य में, उनके जीवन में भी बेहतर स्थिति आपको देखने को मिलेगी और ससुराल पक्ष से भी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। और भगवान से इस समय लगाव बढ़ेगा, भगवान के प्रति आकर्षण होगा, भगवान धर्म के प्रति आकर्षण होगा। और ये बहुत अच्छी बात है कि हमें धर्म के प्रति, हमें अपने इष्ट के प्रति लगाव हो, जिससे हमारे जीवन से बहुत सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। तो प्रिय दर्शकों, देखा जाए तो ये बहुत सारे लाभ आपको मिलने वाले हैं। सावधानियों की हम बात करें, सावधानियों को समझना बेहद जरूरी है, क्योंकि सावधानी नहीं समझेंगे तो फिर कहीं ना कहीं, अब क्योंकि सिक्के के हमेशा दो पहलू होते हैं, कुछ अच्छा तो कुछ बुरा भी होता है।
सावधानी क्या रखनी है? एक तो आपको पहली स्थिति ये है कि यात्रा करते समय सावधान रहना है। यात्रा करते समय आपको अपने आप का ध्यान रखना है। दूसरी बात, आप पैसा ठीक है, पैसा आने के मार्ग तो खुल रहे हैं आपके पास, परंतु पैसा आए और चला जाए तो फिर उसका कोई मतलब नहीं। अर्थात खर्च की स्थिति, व्यय की स्थिति इस समय बन रही है। तो आपको अपने फाइनेंस का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, फाइनेंस को बहुत अच्छे से मैनेज करना होगा आपको, जिससे पैसा आए तो पर टिके। क्योंकि बहुत लोग इसी बात से परेशान होते हैं कि हमारे पास पैसा तो बहुत ज़्यादा आता है पर टिकता नहीं है, वो स्थिति ना बन जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ में जो लोग विदेश यात्रा करना चाहते हैं, जो लोग विदेश में रह रहे हैं या विदेश में कुछ दिनों के लिए हैं और वो चाहते हैं कि स्थायी वास आपको मिल जाए, स्थायी रूप से रहने को मिल जाए, इसमें दिक्कत आ सकती है। विदेश यात्रा में समस्याएं आने की संभावना है। तो इस समय आप थोड़ा सा या तो यात्रा बाद में की जा सके तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फिर सावधानी के साथ करें। और प्रिय दर्शकों, ये देखा जाए तो बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जो लोग कोर्ट कचहरी के मामले में फंसे हैं उन लोगों के लिए, क्योंकि अक्सर हम कोशिश करते हैं कि चलो भाई हमारा वकील है या जो भी जुगाड़ बन जाए तो हम अपने केस को पूरी तरह से अपने पक्ष में ले आए, कोशिश करना भी चाहिए। परंतु इस समय आपको गलत तरीके से नहीं, हाँ आपके पास लीगल तरीका है, आप सच में सही स्थिति में हैं, आपका पक्ष सही है तो ठीक है, फिर इसके लिए प्रयत्न करिए। परंतु आप गलत तरीके से, अनलीगल तरीके से यदि चाहेंगे कि मैं कुछ कर लूँ, वो फिर होगा क्या कि काम होने की जगह और भी फंस जाए। तो इस समय कोई भी काम अनलीगल तरीके से नहीं करना है, शॉर्टकट नहीं अपनाना है, हमेशा आपको सत्य के मार्ग में चलना चाहिए इस समय तो बिल्कुल ही। <clears throat> और बड़ों का पूरी तरह से सम्मान करिए, बड़ों का सम्मान करना बेहद जरूरी है, और अपने पिता का भी आशीर्वाद जरूर लीजिए। तो प्रिय दर्शकों, ये सावधानियां थी। उपाय की हम बात करें तो हनुमान जी की आराधना सर्वश्रेष्ठ रहेगी, क्योंकि शनिदेव का भी प्रभाव है, साढ़े साती का प्रभाव भी है, और ये जो ग्रह स्थितियां हैं उनके हिसाब से भी देखा जाए तो हनुमान जी की आराधना करना, हनुमान चालीसा का पाठ करिए, हनुमान जी के दर्शन करिए, उनको चोला चढ़ाइए, और तुलसी का जो पत्र होता है उसमें चंदन से राम राम लिख के और हनुमान जी को चढ़ाइए, और राम नाम का खूब जाप करिए। और आपके पास उपलब्ध हो तो शनिवार शनिवार नारियल भी चढ़ा सकते हैं और हनुमान जी से प्रार्थना कर सकते हैं कि हमारे जीवन में जो समस्याएं हैं उन्हें दूर करें। तो ये उपाय करिए और कमेंट में जय सिया राम जरूर लिखना है, क्योंकि हनुमान जी राम जी की आराधना करने से, राम जी का स्मरण करने से बहुत प्रसन्न होते हैं। तो लिखने के साथ में आपको बोलना भी है। और एक महत्वपूर्ण बात बता दूं कि आप लोगों के बहुत सारे प्रश्न रहते थे वास्तु से संबंधित, समुद्रिक शास्त्र से संबंधित, पूजा पाठ से संबंधित क्या कैसे करना चाहिए, या अंक ज्योतिष से संबंधित और भी ऐसे बहुत सारे प्रश्न रहते थे आपके कमेंट में। तो हमने उनके लिए अलग-अलग चैनल बना दिए हैं, उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो ज़रूर जाके चेक करें। और वहाँ पर आपको समय-समय पर अलग, जैसे अब वास्तु का जो चैनल उसमें वास्तु से संबंधित ऐसे अलग चैनल जो हैं उनकी स्थितियों में आप हमेशा नज़र रखिए और देखते रहिए क्या है। वीडियो थोड़ा वहाँ कम मिलेंगी क्योंकि मुख्य रूप से मैं इसी चैनल में समय दे पाता हूँ, पर समय-समय पर जानकारी आपको मिलती रहेंगी, तो ज़रूर जाके चेक करें और इस वीडियो को हर व्यक्ति तक पहुंचाएं। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।